हेलो बच्चों, मैं स्मृति मैम आज आपको पाठ एक Andhkar ki nahi chalegi चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ, जिसके कवि प्रभुदयाल श्रीवास्तव हैं। अटूट निश्चय और दृढ़ इच्छा शक्ति रखने वालों को सफल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। आपको पता है, अगर आप जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपके अंदर एक अटूट निश्चय और एक दृढ़ निश्चय शक्ति, सॉरी, इच्छा शक्ति होना अनिवार्य है, जो आपकी सफलता के लिए बढ़िया है। माँ बोली सूरज से, बेटे सुबह हुई तुम अब तक सोए, देख रही हूँ कई दिनों से रहते हो तुम खोए खोए। यहाँ पर माँ सूरज से, यानी सूर्य को आप जानते हैं, सूर्य के माध्यम से कवि आपको शिक्षा जो देना चाहता है वो देखिए। माँ कहती है सूरज से कि सुबह हो गई है, तुम अभी तक से, आ, सो ही रहे हो। मैं कई दिनों से देख रही हूँ कि तुम किसी ना किसी बात से खोए हुए नजर आते हो। जब जाते हो सुबह काम पर डरे डरे से तुम रहते हो, यानी तुम जब सुबह काम पर जाते हो तो डरे डरे से दिखते हो। क्या है बोलो कष्ट तुम्हें प्रिय, साफ साफ क्यों ना कहते हो। माँ ने सूरज से कहा कि तुमको कौन सा ऐसा कष्ट है बेटा जो तुम मुझे साफ साफ नहीं बता पा रहे हो। सूरज बोला सुबह सुबह ही कोहरा मुझे ढांप लेता है। सूरज ने अपना दुख बताते हुए माँ से कहा कि माँ, मैं जब सुबह निकलता हूँ तो जो कोहरा है वो मुझे चारों तरफ से ढक लेता है। इसका असर यह है कि जब हम कोई सफलता प्राप्त करने जाते हैं तो रास्ते में हमारे सामने कई कठिनाइयाँ आती हैं जो हमें चारों तरफ से घेर लेती हैं और हम दुविधा में पड़ जाते हैं। निकल सकूं कैसे चंगुल से, कोई नहीं नहीं साथ देता है। सूरज ने कहा कि मैं इस परेशानी से कैसे निकल सकूं, यानी कैसे निकलूं, और वहां पर मेरा कोई साथ देने वाला भी नहीं है। माँ बोली हे पुत्र तुम्हारा कोहरा कब है क्या कर पाया। माँ ने सूरज से कहा कि हे बेटा, आज तक कोहरे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा, यानी कि कभी भी कोई परेशानी ने तुमको सॉरी तुम्हारे मार्ग को नहीं रोका और ना ही रोक पाएगा आगे भी। उसके झूठे चक्रव्यूह को काट सदा तू बाहर आया। तुम तो हमेशा उसके जाल को, उसके चक्रव्यूह से बाहर निकल आए हो, फिर तुम्हें क्या कष्ट है। कवि कोविद बच्चे बूढ़े तक ले दे सॉरी लेते सदा नाम है तेरा। कवि ज्ञाता बच्चे बूढ़े हमेशा तुम्हारा नाम लेते हैं और कहते हैं सूरज आया तो भाग गया है दूर अंधेरा, यानी सूरज के निकलते ही अंधेरा दूर चला जाता है।
निश्चिंत होकर कूद जंग में, विजय सदा तेरी ही होगी। निश्चिंत होकर तुम इस जंग में कूदो, तुम्हारी सफलता हो, सॉरी, तुम्हें सफलता ज़रूर मिलेगी। तेरे आगे अंधकार या कोहरे की ना कभी चलेगी। यानी तुम्हारे सफलता के आगे अंधकार या कोई भी परेशानी तुम्हें कभी नहीं रोक पाएगी, उनका कोई मार्ग वहाँ पर दिखाई ही नहीं देगा। रिप्ले।